एपिशोड के स्टाट में हम लोग को बता रहा होता है कि बहुत टाइम पहले यहां पे एक गॉड़ेस होते हैं जिसका नाम लैप लेज था और उस लिए पर सारी सारे नॉर्मल हेवंस को एक पावर दे रही थी जिसको हम लोग स्किल्स कहते हैं अब हम लोग देखते कि यह इसको बता रही होती हैं इसको एक गॉड़ेस काृट यहां पर एक पर्राबर होते थे की इक पास कोई पावर नी थी तब पर टाइम एक गोल्डन टाइम था और भाई ये बच्चा बोलता है कि मैं चाता हूँ कि वह उसी टाइम पैदा हुआ होता और रोने लग जाता है विलाल यहाँ पर सिस्टर देखती कि बगल इल्टेवल खाली है पर वो बोलती है सहारा तुम कहां पर चली गई हम नेक्स में हम लोग इस बंदी देखते हैं जो कि इस बच्ची को अभी टॉचर कर रहा होता है और यह बच्ची काफी जब दार रो रही थी एन काफी तर टोट शुकी थी इसको यह पर चुड़ के चला जाता है थोड़ी देर के लिए तभी वहां पर फेट आता हो बोलता है और उसके बाद वो पीछे मोड़ता हो पर प्र शौड लिगालता है वह बोलता है कि मैं तुम्हें इस बच्ची को आम नहीं पहुचाने दूगा पर पीछे मोड़ता है कि बाई यह अपने वह बहुता था ओर ओर कॉंफिटेंस अमझ रहे है इसकी इसी और लग फाइदा उठाएंगे फेट यह बहुता है तुम नहीं बचोगे तयार हो जा अपनी मौत को स्विकार कर लो तो इसकी सामने हैं गिरते हैं और अचानक से उसमें से लिकल के इसके कर देता है इसका थोड़ी से खरोश तो आते है लेकिन यह बोलता है कि बस बहुत हो गया तुम मरने वाले हो और वह अपनी डबल ब्लीट यूज़ करने वाल होता है तबी इससे बोलता है और अब चल्देश से बता तो कि वह ब्रूटल हो सकता है हाडव विलरिक मुझे ज इस बिंट को इंट्रियूज करता है एक शॉप पर जाता है जहां पर वह दो मीट के पैसी करी दिता है उसे जिए पहले बार मीट टेस्ट करें उसके यहां पर आसुआ रहे थे क्यों का फ्यास आप वह देखता है आप अपनी भी आपनी आप मीट होती है विश्को साहरा को देता है और बोलता है कि तुम इसे एज्वाय करो और यहां पर फेट उसको खाते को देखे काफी अधर खुश हो रहा था नेक्सिन में उस और फेट उसको छोड़ देता है जहां पर साहरा अपनी सिट्टर्जा के गले मिल जाती है अब यहां पर यह दोनों लोग इसको थेंक्स करते हैं वो बोलते हैं कि आपकी आप मदद के लिए बहुत-बहुत शुकृया इसे पहली बार मेरे को किजी ने थैंक्स बोला है इस पूपने फो हमेशा भूख लगी रहती है इसलिए कभी विफने यह वेक्स हाथ की यहां पे हांपन प्ली बुटाल जाता है पर सौट का नाम है अगर कोई जो तो मैं बता दूं कि वेल डन तुमारे पास अब एक टेकनिकल यहां पर आ चुकी है यह पूस्ट रही सब पहले बता चाहिए तो इसकी सवाड बोलती है यहां पर एक हिए जो की च्छोडी जब चुक बचा रहा था पूरी पूरी स्टोरी यहां पर खिर्करी हो जाती है काफ एक पावफोल लोग होते हैं तो अभिए बंदा बतार होता है कि यहां पर मिशा के दरा घय. क्योंकि रॉक्षिक डैड नहीं रहे तो रॉक्षिक ही है जो साइक साइच चीज़े यहां पर हैंडल करने वाली है अबस्टिली में रॉक्षिक जो फैमिली होती ना उसके अंडर यहां पर होली नैट्स काम करते हैं यह बंदा पूछता है कि आस फेट नहीं देख रहा लादा यहां पर ओली नैट से जो काम करते हैं वो देखता है कि इसका विला नहीं नहीं कैसल काफिस जादा बड़ा हैं अब इसमला हम लोग रॉक्षिक के दिखते हैं जो कि अपनी कैसली इनिफर्म में होती है और वह बोली होती है कि मैं तुम्हारा ही वेट कर रही थी त हो सकती है और रॉक्षी उस ग्रेव से बात करती है कि डैट यहां पर काम करेगा इसका दब फेट हैं और आई होप कि इसके यहां आने से यह कैसल की यहां पर जो पुश्या है वह और जाता बढ़ जाए अप फेट बोचते है कि तुम्हारा एक डैट का यहां पर ड्रेव ह हो सकता हूं इसमें रॉक्षे बोलती है तुम्हें फिकर आने जरूत नहीं है क्योंकि अपसे यह पूरी पूरी जगा मैं एंडल करोंगी और आई होप कि तुम मेरे उसमें हेल्प करोगे लेकिन जैसे फेट उससे हैं करने वाला हो तो उसको याद आज़ता है जब से लास है कि अगर तुम यहाँ पर सर्वेंट बनने वाले हो तो यहाँ दिखने तुम्हें अपनी मैनर्स है पर सुदारने पढ़ेंगे ठीक है फिलाल यहाँ पर फेट कफितर डरा हुँ दिख रहा था जिस पर रॉक्षी काफिर रिलाइक्स दिख रही थी नैसे नहीं देखते ह से पर सुद्धन मैंट न बनेक्तेश हैं। उसके बहुता नहीं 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 मैंने अब भी ही लंच कना था और इसकी जो आवास दिना पेट की वह बढ़ती जा रही थी पेड़वापस आके बैटता है और रोक्सी उसको फेक के नाम से बुलती है और रोक्सी उसको काफिर बुलती है निकिना हुद कुछ नहीं और वो अब नहीं रहे इसलिए मेरे को तोड़ा शॉकिंग लगा लाल तुमने मेरे को एक निकनेम क्यो दिया मैंने तब निक्नेम इस लिए दिया क्योंकि तब है। आपो ने लोग यापे निक्नेम ने लिए ले ठीक है। अब वह आप अपने गेट से पूछता है अपनी स्वार्ट से पूछता है कि यह सब क्या हो रहा है इसके स्वार्ट इसको बताती है एड दिया जब तुम्हें ग्लूटेश के लिए तो तुम्हें रेगलर बेसे पर आप सोल को एक चाहिए होगा नहीं तो यह बिखाप हो सकत प्रफियागते हैं उसकी आक ही प्यूरेट होती है मैं बहुते हैं कि यहाँ पर चैनल अपने चाहरा आपने लिए के साथ complete आको मंड़ा बोलता है कि और भी काम निए में बना मेरा पेड अब विखा लिए और वहां पर आस पास आ जाता है जहां पर बड़े बड़े गोब होते हैं इनको मानने के बाता है फाइनली अब मेरा भर चुका है वो बोलता है मैं बहुत जादा थक चुका हूँ यार ऐसा जलता रहा तो पिनक क्या होगा और मैं रिचादा कि मेरे को यह जो फीलिंग अभी आज मेरे को आई हूँ वापस से आए अब यह पर नोटिस कता है क इसका नाम है health regeneration इसकी स्वाट बताती कि इस से जब भी तुम उसको इंजाट करोगे वह आपर हील कर जाएगा यहां पर यहां पर अटेक करने के लिए आगे बढ़ता है लेकिन वह देखता है कि वह उसी इसनान को चबाने लग गया है और क्रीट बताता है कि क्या हो गया वहागती रहोगे तो तुम कभी भी इससे जीत नहीं पाओगे और बोलते है मेरे विश्वास करोज पर अटैक करो से फेड बोलता है अच्छा ऐसी बात है तो मैं तुम्हें पूरा विश्वास करता हूं और वो इसके उपर अटैक कर देता है यह डाइट जाके इसके कर सकते हो इससे तुम्हें भी बढ़ेगी आप फेड बोलता है कि तुम्हें अब इसकी स्वाड बोलती है कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो फिर मैं तुम्हें अपना मास्टर माना चोड़ दूगा और मैं किसी और के पास सला जाओंगा लेकिन विश्वास करो अगर त पास सब्सक्राइब करो इसके पर इसके प्राइब आप आप आजाएगई और जैसे ही ऐसा करता है इसकी आप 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 आ जाती है और यह एरौ जिसका नहीं पास स्लावत होतीए मतलब तुम कहीं भी फाय करो या प्रियाप जगे टार्गेट पर लगेगी जिससे भाई ये स्कॉब्लिन को मार देता और कॉफ एदर पैसे जमा करके ट्रेट ये सारी सरे पैसे उसी आफ्टेस के बाहर रख देता है और इसे साथ गाइस ये एपिसोड ये पर एंड हो जाता और स्क्राइब को तो अगला एपिसोड देखने के लिए पाके मैं मैं वोलताव से ने स्टावजिंग वीडो में तिल देन बुट बाई